गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम लोग एक्सरसाइज 3.3 के क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे। एक्सरसाइज के क्वेश्चन सोल्व करने से पहले एक क्वेश्चन हम लोग एग्जाम्पल का देखते हैं। ये एग्जाम्पल का क्वेश्चन नंबर थ्री है। Locate the points five zero zero five two five five two minus three five minus three minus five five minus three and six one in the Cartesian plane. अब यहाँ पे बहुत सारा पॉइंट्स दिया हुआ है, इसको लोकेट करना है एक प्लेन में। इसका सोल्यूशन देखते हैं। Taking one centimetre equal one unit, we draw the x axis and y axis. The position of the points are shown by dot in figure 3.16। अगले पेज में फिगर दिया हुआ है, उसमें जो पॉइंट्स है उसको डॉट से इंडिकेट किया गया है और इसमें एक सेंटीमीटर मान लिया गया है एक यूनिट को, ठीक है, और एक्स एक्सिस वाई एक्सिस को ड्रॉ किया गया है। आप इस अगर इसको आप ग्राफ पे ड्रॉ करेंगे तो वहाँ पे 10 स्मॉल बॉक्स को एक यूनिट मान सकते हैं, ठीक है। अब इसमें पहले हम लोग एक्सिस ड्रॉ करते हैं। ये एक्स डैश ओ एक्स, ये हॉरिजॉन्टल लाइन हमारा एक्स एक्सिस हो जाएगा और वाई ओ वाई डैश ये वर्टिकल लाइन हमारा वाई एक्सिस हो जाएगा। और ये दोनों एक्सिस एक दूसरे पर परपेंडिकुलर होता है और यहाँ पे ओरिजिन पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगा। अब एक एक करके यहाँ पे इस पॉइंट को लोकेट करते हैं। और अब फर्स्ट पॉइंट है फाइव जीरो। फाइव जीरो में एक्स कोऑर्डिनेट तो फाइव होगा और वाई कोऑर्डिनेट जीरो हो जाएगा। तो पूरे एक्स एक्सिस पे वाई कोऑर्डिनेट का वैल्यू जीरो होता है, ठीक है। तो फाइव जीरो दिखाना है तो एक्स का वैल्यू फाइव कहाँ पे होगा, तो यहीं पे होगा, और एक्स एक्सिस पे वाई का वैल्यू जीरो हो जाता है, तो यही हमारा पॉइंट हो जाएगा फाइव जीरो, ठीक है। सेकेंड पॉइंट था जीरो फाइव। अब इसमें एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है और वाई कोऑर्डिनेट फाइव दिया हुआ है, तो ये हमारा पॉइंट हो जाएगा जीरो फाइव। वाई एक्सिस पे एक्स का वैल्यू जीरो हो जाएगा और फाइव यहीं पे होगा वाई का वैल्यू, ठीक है। थर्ड पॉइंट था टू और फाइव, तो ये हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, एक्स हमारा हो जाएगा टू और वाई हो जाएगा फाइव, यही हमारा पॉइंट हो गया टू फाइव। इस तरह से फाइव टू है, ये भी हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, एक्स कोऑर्डिनेट फाइव होगा और वाई कोऑर्डिनेट कितना होगा यहाँ पे टू होगा, तो ये पॉइंट हमारा फाइव टू हो गया। माइनस थ्री और फाइव ये हमारा होगा सेकेंड क्वाड्रेंट में, क्योंकि एक्स यहाँ पे निगेटिव है और वाई पॉजिटिव है, तो एक्स कोऑर्डिनेट माइनस थ्री और वाई कोऑर्डिनेट फाइव, ये पॉइंट हो गया हमारा, ठीक है। माइनस थ्री माइनस फाइव ये हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में होगा, इसमें एक्स कोऑर्डिनेट माइनस थ्री है और वाई कोऑर्डिनेट माइनस फाइव है। इसके बाद यह है फाइव और माइनस थ्री, ये फाइव माइनस थ्री हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा, इसमें हमारा एक्स कोऑर्डिनेट फाइव है और वाई कोऑर्डिनेट माइनस थ्री है। हम लोग पहले हमेशा एक्स कोऑर्डिनेट को दिखाते हैं और बाद में वाई कोऑर्डिनेट को दिखाते हैं। और लास्ट पॉइंट हमारा है सिक्स वन, तो सिक्स और वन दोनों क्या है पॉजिटिव है, तो ये हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में हो जाएगा, एक्स का वैल्यू इसमें सिक्स होगा और वाई का वैल्यू वन होगा। इस तरह से हम लोग एक प्लेन में पॉइंट को प्लॉट कर सकते हैं।
एक्सरसाइज 3.3 का फर्स्ट क्वेश्चन है, इन which quadrant और on which axis each of the points minus two four, three minus one, minus one zero, one two and minus three minus five lie. Verify your answer by locating them on Cartesian plane. अब इस क्वेश्चन में 5 पॉइंट्स यहाँ दिया हुआ है, ठीक है। अब ये बताना है कि ये किस क्वाड्रेंट में या किस एक्सिस पे लाई करेगा, और फिर इसको वेरीफाई करना है एक प्लेन में ग्राफ ड्रॉ करके, मतलब इस पॉइंट को प्लॉट करके, ठीक है। तो एक एक करके हम इसको देखते हैं। फर्स्ट पॉइंट है माइनस टू और फोर, ठीक है। तो in the point minus two four abscissa is negative. ये एक्स कोऑर्डिनेट को हम लोग अब्सिसा बोलते हैं, तो एक्स कोऑर्डिनेट क्या है यहाँ पे निगेटिव है, और वाई कोऑर्डिनेट जो ऑर्डिनेट है यहाँ पे ये पॉजिटिव है, तो ये हमारा कहाँ पे लाई करेगा, सेकेंड क्वाड्रेंट में, ठीक है। तो चाहे तो आप पूरा लैंग्वेज लिख सकते हैं या डायरेक्ट इसको हम लिख सकते हैं सेकेंड क्वाड्रेंट। सेकेंड पॉइंट है थ्री और माइनस वन। अब इसमें एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव है और वाई कोऑर्डिनेट निगेटिव है, तो ये हमारा लाई करेगा फोर्थ क्वाड्रेंट में, ठीक है। अब यहाँ पे थर्ड पॉइंट है माइनस वन जीरो। अब यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, माइनस वन है और वाई कोऑर्डिनेट जीरो है। जब वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा तो ये हमारा लाई करेगा एक्स एक्सिस पे, ठीक है। अब one two x coordinate y coordinate दोनों पॉजिटिव है, तो ये हमारा लाई करेगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में। और ये लास्ट पॉइंट है माइनस थ्री माइनस फाइव, इसमें एक्स और वाई दोनों कोऑर्डिनेट निगेटिव है, तो इसलिए ये हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करेगा। अब इस सारे पॉइंट को प्लॉट करना है, ठीक है। तो इसको वेरीफाई करने के लिए हम एक ग्राफ पेपर पे इसको ड्रॉ किए हुए हैं। पहले यहाँ पे X dash O X draw कर दिए, ये हॉरिजॉन्टल लाइन हमारा एक्स एक्सिस हो जाएगा और वाई ओ वाई डैश ये वर्टिकल लाइन वाई एक्सिस हो जाएगा, ठीक है। ग्राफ पेपर पे आप ग्राफ ड्रॉ कीजिएगा, पॉइंट को जब प्लॉट कीजिएगा तो उसको पेंसिल से कीजिएगा। हम पेन से इसलिए किए हैं कि ये विजिबल हो, इसको आप आसानी से देख पाएँ। अब यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट था माइनस टू फोर, इसको ए से हम लोग इंडिकेट किए हैं, तो ये हमारा किस क्वाड्रेंट में होगा, ये हमारा रीजन जो एक्स वाई है ये फर्स्ट क्वाड्रेंट कहलाता है, और वाई ओ एक्स डैश ये हमारा सेकंड क्वाड्रेंट कहलाता है, और region X dash O Y dash ये थर्ड क्वाड्रेंट कहलाएगा, और वाई डैश ओ एक्स ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट कहलाता है। तो माइनस टू और फोर, एक्स कोऑर्डिनेट निगेटिव और वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव, ये हमारा कौन सा क्वाड्रेंट होगा, तो ये सेकंड क्वाड्रेंट हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, ये हमारा सेकंड क्वाड्रेंट हो जाएगा, ये थर्ड क्वाड्रेंट और ये फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। अब बी पॉइंट, बी पॉइंट क्या है, main second point three minus one, तो ये एक्स कोऑर्डिनेट थ्री और Y, Y coordinate minus one, ये हमारा हो जाएगा फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। इस तरह सी पॉइंट है माइनस वन जीरो, ये एक्स एक्सिस पर लाई करेगा, एक्स एक्सिस निगेटिव वाला एक्स एक्सिस होगा ये। उस तरह डी पॉइंट वन टू है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में हो जाएगा, और E point minus three minus five है, ये थर्ड क्वाड्रेंट हो जाएगा। तो इस तरह से इसको हम लोग प्लॉट करके यहाँ पे वेरीफाई कर दिए।
इसका सेकेंड क्वेश्चन है, plot the points X Y given in the following table on the plane choosing suitable units of the distance on the axis. अब यहाँ पे एक्स वाई ये दे दिया हमको कोऑर्डिनेट्स। अब ये सारे पॉइंट्स को माइनस टू एट को minus one seven, zero minus one point two five, one three और थ्री माइनस वन, इस पॉइंट को हमको ड्रॉ करना है एक प्लेन में एक सुटेबल यूनिट को चूज करके। तो जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को हम लोग ड्रॉ किए हैं, ठीक है, इसी तरह से आप लोग क्वेश्चन नंबर टू को भी वहाँ पे जो पॉइंट दिया है उसको हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं, प्लॉट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हमारा एक्सरसाइज कंप्लीट हुआ। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.